नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं आप लोगों की सेवा में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम खास तौर पर उन लोगों के लिए जानकारी लेकर आए हैं जो कि महिलाएं बार बार pregnancy test कर रही हैं, फिर भी उनका टेस्ट बार बार नेगेटिव आ रहा है। तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों? इसके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं, जिसको आज की इस वीडियो में हम उन कारणों को बताने वाले हैं, जिनको आप अगर ठीक तरीके से समझेंगे तो आपके मन की जितनी भी दुविधा होगी वो आप दूर कर पाएंगी। तो ऐसे क्या कुछ कारण हो सकते हैं वही आज की इस वीडियो में, या फिर कुछ गलतियां ऐसी आप लोग कर देते हैं जिसकी वजह से आपका टेस्ट नेगेटिव शो होता है, तो उन सभी कारण और गलतियों को हम आप आज आपके सामने लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए जानते हैं वो कारण कौन-कौन से हो सकते हैं। तो पहला कारण होता है ज़्यादा जल्दी pregnancy test कर लेना। जी हाँ, pregnancy test आने का एक बहुत ही मुख्य कारण है कि आपने घर पर प्रेगनेंसी चेक करने वाली प्रेगनेंसी टेस्ट किट का प्रयोग प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए काफ़ी जल्दी कर लिया हो, जिससे पर्याप्त मात्रा में एचसीजी हार्मोन न होने के कारण pregnancy test किट का रिजल्ट नेगेटिव आया हो। दोस्तों, आप सभी लोग एक बात को तो अच्छी तरह से जानते ही होंगे कि प्रेगनेंसी टेस्ट में pregnancy test का रिजल्ट पॉजिटिव आना बहुत ज़्यादा मात्रा में एचसीजी हार्मोन पर निर्भर करता है। लेकिन जब आप केवल Period Miss होने के दो या तीन दिन के अंदर ही pregnancy test कर लेते हैं तो बहुत सारी सूरतों में तो वह रिजल्ट सही शो हो जाता है, लेकिन अधिकतर वह टेस्ट नेगेटिव ही शो होता है, भले ही आप प्रेग्नेंट ही क्यों ना हो। तो इसलिए जब भी आप pregnancy test करें तो कम से कम Period Miss होने के नौ से दस दिन के पश्चात आप करेंगे तो आपको हमेशा एक्यूरेट और सही रिजल्ट ही शो होगा। अब बात करते हैं दूसरे कारण की। कई बार होम pregnancy test का सही इस्तेमाल ना करना भी pregnancy test को नेगेटिव दिखा देता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने यूरिन का नमूना टेस्ट करने के लिए बहुत जल्दी लिया हो या फिर आपने टेस्ट करने से पहले बहुत ज़्यादा मात्रा में तरल पदार्थ पी लिया हो, जी हाँ, यह बात भी बहुत ज़्यादा हद तक निर्भर करती है आपके शरीर के लिए, जो कि खास तौर पर pregnancy test आपको शुरू करने से पहले ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अधिक पानी या फिर तरल पदार्थ का सेवन मूत्र में एचसीजी हार्मोन की मात्रा को कम कर सकता है, जिससे pregnancy test negative आ सकता है। होम pregnancy test का इस्तेमाल करने के लिए इसीलिए हम बार-बार आपसे कहते आए हैं कि सबसे पहले जब आप सवेरे मॉर्निंग में उठी हैं तो उस टाइम का जो यूरिन होता है, यूरिन सैंपल होता है, वही सबसे बेस्ट माना जाता है pregnancy test करने के लिए। इसलिए जब भी आप pregnancy test करें तो इस बात की ज़रूर कोशिश करें कि जब आप फर्स्ट मॉर्निंग का जो फर्स्ट यूरिन होता है उसी से pregnancy test करें तो वह काफ़ी बढ़िया होता है pregnancy test के लिए।
एक मुख्य कारण यह भी हो सकता है कि प्रेगनेंसी टेस्ट किट के रिजल्ट का ज़्यादा इंतजार ना करना। दोस्तों, महिलाओं का घर में ही प्रेगनेंसी टेस्ट सही से उपयोग नहीं करना भी pregnancy test negative आने का एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है, क्योंकि अधिकतर देखा गया है कि महिलाएं किट के बॉक्स पर जब दी गई जानकारियों और नियमों का पालन सही तरीके से नहीं करती है तो यह भी टेस्ट के रिजल्ट के लिए आमतौर पर सही नहीं होता है। दोस्तों, जब भी टेस्ट किया जाए तो आमतौर पर टेस्ट किट पर भारी जानकारी दी हुई होती है कि प्रेगनेंसी टेस्ट पर यूरिन सैंपल डालने के बाद कम से कम पाँच से दस मिनट का वेट करना चाहिए, लेकिन अधिकतर महिलाएं ऐसा नहीं करती हैं, जिसके बाद सही परिणाम स्पष्ट नहीं हो पाते हैं। दोस्तों, कुछ महिलाएं किट में यूरिन डालने के कुछ मिनटों के बाद ही परिणाम सही ना आने पर किट को फेंक देती है। यह बहुत ही गलत तरीका है। जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो उस पर यूरिन सैंपल डालने के बाद कम से कम 10 मिनट तक वेट अवश्य करें, क्योंकि 10 मिनट के बाद ही तस्वीरें पूरी साफ होंगी कि प्रेगनेंसी टेस्ट सही है या फिर पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव। तो इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान जरूर रखें, यह भी एक गंभीर कारण हो सकता है आपका टेस्ट नेगेटिव आने का। बात करते हैं अगले कुछ कारण की, जो कि इन कारणों से बिल्कुल अलग हो सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे में अगला कारण आता है हार्मोनल असंतुलन के कारण। गर्भावस्था परीक्षण के परिणाम नेगेटिव आने का सीधा सा मतलब यह भी होता है कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। आपके पीरियड ना होने के कोई और कारण भी हो सकते हैं। यह मोटापा, तनाव, हार्मोनल असंतुलन, डिप्रेशन और लाइफस्टाइल से संबंधित समस्याओं के कारण या अन्य किन्हीं कारणों से भी हो सकता है। तो यह भी एक कारण हो सकता है। दोस्तों, अगला कारण होता है फॉल्स प्रेगनेंसी। हाँ, बहुत सारी सूरतों में अधिकतर 10% महिलाओं में फॉल्स प्रेगनेंसी के कारण प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ सकता है। प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव का कारण फॉल्स प्रेगनेंसी भी हो सकती है। प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव जब ही आता है दोस्तों जब अस्थानिक गर्भावस्था यानी कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो गई हो या फिर शरीर में एचसीजी हार्मोन की मात्रा बहुत ही कम हो, ऐसी सूरत में आपका टेस्ट नेगेटिव आ सकता है और यह एक फॉल्स प्रेगनेंसी के भी लक्षण हो सकते हैं। इस सिचुएशन में आपको डॉक्टर से भी सलाह मशवरा करने की ज़रूरत ज़रूर है, अगर आपको लगता है कि आपको फॉल्स प्रेगनेंसी के सिम्टम्स दिख रहे हैं तो। तो दोस्तों, ये थी वो सारे कारण, रीज़न जिसके कारण आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि इन कारणों के कारण भी आपका प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ सकता है। लगभग 60 से 70% महिलाओं के प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आने के कारण कुछ न कुछ इन्हीं में से मिले जुले हुए होते हैं। तो इस सभी की जानकारी भी आपको होना ज़रूरी थी, इसी के लिए हम ये जानकारी आपके लिए ख़ास तौर पर लेके आए थे। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको मेरी यह जानकारी और वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगती है और आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की और जानकारी pregnancy test के संबंध में हम लेकर आएँ, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक यह वीडियो पहुंच पाए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों लाइक करने के बाद आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ऐसी दिलचस्प जानकारियाँ हम आपको इस चैनल में लेकर आते रहते हैं। तो मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।